हेलो दोस्तों, welcome back to our channel corporate Kahani. तो गाइज आज मैं बात करूंगा तीन कंपनी के बारे में, TCS, Infosys और Wipro के बारे में, और मैं आपको बताऊंगा कि क्यों अब हायरिंग इन सब में धीरे धीरे शुरू हो गई है या हो चुकी है। तो गाइज आप लोगों को जैसा कि मालूम ही होगा कि TCS ने बोला है कि वो 40,000 एम्प्लॉयज़ को फिर हायर करेगी इस ईयर में, लाइक 2023 में। तो गाइज इसमें क्या सच्चाई है, कैसे इसमें ये लोग हायरिंग कर रहे हैं, इन सब के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली बात तो गाइज जो TCS है उसको यूके में, यूके और यूरोपियन रीजन में इसको one of the best like IT service company माना गया है, क्योंकि इन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है वहाँ पर। इसके अलावा गाइज एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, TCS को क्यों यूके यूएस में पसंद किया जा रहा है उसकी भी बात करते हैं। एग्जाम्पल ले लीजिए, अगर कोई बंदा जो क्लाइंट साइड से काम कर रहा है, यानी मान लीजिए किसी भी बैंक में है, लाइक बी एन वाई मेलॉन में है या बैंक ऑफ अमेरिका में है, क्लाइंट साइड से वो स्क्रम मास्टर है या फिर प्रोडक्ट मैनेजर कुछ भी है, तो गाइज आपको मालूम ही होगा कि वो अगर यूएस सिटीज़न है तो वो कितना पैसा लेगा। मिनिमम जो वो लेगा छः से सात लाख रुपए महीना लेगा। लेकिन वहीं पर अगर कोई TCS का एम्प्लॉय उसको उस पोजीशन को फिल करता है, फुलफिल करता है, तो वो ऑब्वियसली वहाँ पर आधे दाम में काम कर सकता है, यानी तीन से तीन लाख में, चार लाख, साढ़े तीन लाख में काम कर लेगा। तो बेसिकली इसी मॉडल को जो वो क्लाइंट्स हैं वो पसंद कर रही हैं अब कुछ ज़्यादा ही, पता नहीं रीज़न क्या है, कॉस्ट कटिंग है या क्या रीज़न है। तो उन लोगों ने क्या किया है, बहुत सारे अपने प्रोडक्ट मैनेजर्स को, स्क्रम मास्टर्स को फायर करना शुरू कर दिया है। उसके बदले इन्होंने TCS के पोजीशंस को भरना शुरू कर दिया है। तो गाइज इससे फ़ायदा क्या हो रहा है कि वो एम्प्लॉयज़ जो कि टेक लीड पोजीशन के लिए, स्क्रम मास्टर के लिए, प्रोडक्ट मैनेजर के लिए अपने आप को तैयार कर चुके हैं किसी छोटे ऑर्गेनाइजेशन में या किसी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में, तो उनके लिए TCS में काफ़ी स्पेस बनता दिख रहा है और बन भी रहा है। तो रीज़न साफ है, कंपनी को अगर फ़ायदा हो रहा है तो वो फिर हायरिंग करेगी ही। इसके अलावा भी बहुत सारे रीज़न हैं कि आपको TCS में जाने का रास्ता पक्का है, क्लियर है। वो ये है कि यहाँ पे सिक्योरिटी है, वो तो आपको मालूम ही है, इन्होंने बोल दिया है कि ये फायरिंग नहीं करेंगे। कई बार ये बोलते रहते हैं कि सैलरी डबल कर देंगे, उस बात में थोड़ा सा मुझे मिर्च मसाला लगता है, लेकिन फिर भी पोजीशंस तो काफ़ी ओपन हो रही हैं। आप इनके करियर साइट पर जाएंगे तो वहाँ भी आपको काफ़ी सारे पोजीशंस ओपन मिलेंगे, TCS की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा गाइज अब मैं दूसरी कंपनी की बात करता हूँ जिसका नाम है Infosys। Infosys में गाइज आपको मालूम ही है कि Infosys थोड़ा सा टेक्निकली ज़्यादा एज पे रहती है। उसका रीज़न ये रहता है कि वहाँ के जो लाइक मैनेजमेंट है वो थोड़ा सा डायनेमिक है, वो नई नई चीज़ों पे एक्सपेरिमेंट करती है। ए आईज़ के उन्होंने डिफरेंट प्रोग्राम्स लॉन्च किए हैं, काफ़ी नए नए डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोग्राम्स लॉन्च किए हैं, जिसकी वजह से Infosys जो है वो भी काफ़ी लाइक स्टेबल नज़र आ रही है और उतनी ज़्यादा उन्होंने फायरिंग भी नहीं की है जिस हिसाब से बाकी कंपनीज ने किया है। Accenture ने जैसे बोला, इस तरह से Infosys में बिल्कुल सिनेरियो नहीं है। तो Infosys का सिनेरियो भी काफ़ी अच्छा है। उसके बाद गाइज मैं Infosys में आपको ज्वाइन करने के लिए इसलिए भी बोलता हूँ कि वहाँ पर ऑन साइट अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है। मैं अपने पर्सनल अपना जो मेरा इंजीनियरिंग कॉलेज का क्लास था उसका एग्जांपल दूंगा तो आपको लगेगा कि सच में Infosys में दम है। हमारे क्लास से तीन चार लोग जो हैं वो कुछ लोग यूके बस गए, कुछ लोग नीदरलैंड्स में हैं, कुछ लोग यूएस भी गए, एक आध लोग। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि एक पर्टिकुलर क्लास में ये हालत है। तो बड़े बड़े लाइक जहाँ पे जो बड़े कॉलेजेस हैं जहाँ पर बहुत सारा ज़्यादा हायरिंग करती है Infosys, तो वहाँ के कितने सारे लोग Infosys में गए होंगे। इसके अलावा गाइस हमारा एक बहुत जानने वाला दोस्त है, वो Infosys के थ्रू ही ऑस्ट्रेलिया में है, अब शायद उसको वहाँ का पीआर भी मिलने वाला है। तो Infosys में ऑन साइट का जो सिनेरियो है ये हमारे ख्याल से TCS से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और तगड़ा है। तो गाइज़ अगर आपको Infosys में भी मौका मिल रहा है तो प्लीज़ आप ज्वाइन करें, उसके करियर पेज को ज़रूर जाकर चेक करें। हायरिंग अब हो रही है गाइज़, वैसा जो रुक गया था मामला वो वैसा नहीं रहा, अब तो हायरिंग हो रही है, TCS में भी हो रही है। अब मैं बात करता हूँ Wipro की। Wipro ने काफ़ी गेम किया था गाइज़। Wipro ने पहले लाइक टर्बो के लिए हायर किया था, फिर उसको लाइक उसका सैलरी कम किया और इधर उधर बहुत सारे खेल इन्होंने रचे, मून लाइटिंग के लिए भी इन्होंने फायर किया, बहुत सारी चीज़ें की। लेकिन गाइज Wipro का जो लाइक प्रोजेक्ट्स वगैरह Wipro में हैं या क्लाइंट्स जो Wipro में है, नंबर ऑफ़ क्लाइंट्स जो Wipro में है वो काफ़ी अच्छे नंबर्स में है, काफ़ी ज़्यादा है। तो इसलिए मैं कह सकता हूँ कि Wipro भी एक one of the good company है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन गाइज मैं आपसे ये भी कहूँगा कि अगर आप Wipro ज्वाइन करते हैं तो आपको थोड़ा सा सजग रहना पड़ेगा, क्योंकि Wipro का थोड़ा पॉलिसी हिला हुआ है, लाइक Infosys और TCS जैसा सिक्योर नहीं है। तो थोड़ा सा Wipro में आपको ब्रांड वैल्यू थोड़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा इनर सेटिस्फेक्शन मिले ना मिले इसकी बात गारंटी मैं नहीं ले सकता हूँ, क्योंकि जो उनके सीईओ हैं वो मून लाइटिंग पे बहुत ज़्यादा बोल रहे थे, तो थोड़ा सा वहाँ पे डर रहता है। लेकिन भी स्टिल कॉग्निजेंट से तो बहुत अच्छा है, तो इसलिए मैं आपको Wipro भी सजेस्ट कर सकता हूँ। तो गाइज इस तरह से मैंने आपको बताया सिनेरियो कि क्यों पोजीशंस खुल रहे हैं। चालीस हज़ार TCS ने बोला है, तो आपको मालूम ही है कि अगर चालीस हज़ार वो हायर कर रहे हैं तो मतलब प्रोजेक्ट मार्केट में बढ़ रहा है, क्योंकि वो है मार्केट लीडर, क्योंकि वो जो करेगा उसी के रास्ते पर ये दोनों कंपनीज, ये जितनी भी इंडियन IT companies हैं वो चलेंगी। Wipro चलेगा, HCL चलेगा और जो Infosys है वो चलेगा। तो आप समझ सकते हैं कि अगर वहाँ से हायरिंग खुल रही है तो इधर भी हायरिंग खुलेगी। और उसके अलावा गाइज एक और चीज़ सबसे अच्छी बात यह है कि प्रोजेक्ट्स जो हैं अब मिल रहे हैं, मतलब डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन जो कंपनीज नहीं कर रही थी वो भी अब धीरे धीरे से कर रही हैं। थोड़ा सा डरी हुई थी लेकिन अब करना शुरू कर दिया है। तो आपको मैं ऐसे हवा में बात नहीं कहूँगा, आप जाइए इन सब के करियर पेजेस पे जाकर चेक कीजिए और फिर आप वहाँ पर अप्लाई करते रहिए, अपनी नज़र बनाए रखिए। अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको उनका करियर पेज लिंक भी दे दूंगा, अगर आपको चाहिए होगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं। इसके अलावा गाइज अगर आपको कोई और डाउट हो स्पेसिफिकली जो मुझसे आप पूछना चाहते हैं तो इस topmate लिंक पर आप हमसे जाकर पूछ सकते हैं। तो गाइज ये था आज का वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में, जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thanks for watching, bye bye.